नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की ओंटियर्स आई ज्रॉप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. ओंटियर्स आई ज्रॉप को आखों में कैसे डालना चाहिए और ओंटियर्स आई ज्रॉप की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं. और यह भी डिसकस करेंगे की ओंटियर्स आई ज्रॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. On-tiers Eye Drop का उप्योग आखों में सुखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए On-tiers Eye Drop का उप्योग किया जाता है इसके अलावा आखों में कोई चोट लगने पर या आखों में कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर On Tears Eye Drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं. क्योंकि On Tears Eye Drop आखों में जलन और खुजली होने से बचाव करती है और आखों में नमी को बनाए रखती है. On Tears Eye Drop में Artificial आसू होते हैं जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में इन्फेक्शन को होने से रोकते हैं. आखों की लेसिक सर्जरी या कैटरैक्ट सर्जरी होने के बाद भी डॉक्तर आखों में सूखापन और इन्फेक्शन को रोकने के लिए On Tears Eye Drop को डालने की सला दे सकते हैं. आखों में सूखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ओंटियर्स आई जॉप की वजह से अभी तक कोई सीरियस साइड इफेक्ट्स नोटिस नहीं किये गए हैं। लेकिन ओंटियर्स आई जॉप को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है। ओंटियर्स आई जॉप को कितनी बार आखों में डालना रेक्मेंडेड होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर ओंटियर्स आई जॉप को दिन में तीन से लेकर चार बार आखों में डालने की सलाह देते हैं। लेकिन ओंटियर्स आई जॉप की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको ओंटियर्स आई जॉप को आखों में डालने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि ओंटियर्स आई जॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। ओंटियर्स आई जॉप को आखों में डालने के बाद ओंटियर्स आई जॉप के धक्कन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। और ओंटियर्स आई जॉप की बोतल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं चुना चाहिए। क्योंकि ऐसा करने की वज़ा से आँखों में इन्फेक्शन हो सकता है। On Tears Eye Drop, Pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी On Tears Eye Drop का उप्योग करना सुरक्षित है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को On Tears Eye Drop को आँखों में डालने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका On Tears Eye Drop से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।